आज मैंने ब्रेकफास्ट में बनाए थे sandwich और साथ में sandwich वाली चटनी। लेकिन ना ये sandwich सबको इतने पसंद आए कि सबने पेट भर भर के खाए और लंच बनाने से मुझे भी मिल गई आज छुट्टी। तो सोचा क्यों ना इन मज़ेदार sandwich की रेसिपी आपके साथ भी शेयर की जाए। तो यहाँ पर मैंने एक ले लिया मिक्सी का जार, उसमें थोड़ा हरा धनिया डाल दिया, साथ में दो हरी मिर्च डाल दी। तीखा ज़्यादा पसंद हो तो हरी मिर्च की मात्रा बढ़ा सकते हैं। दो इंच अदरक डाल दिया, थोड़ा सा नमक डाला और थोड़ा सा काला नमक। आधा चम्मच से थोड़ा कम जीरा डाल दिया। वन फोर्थ स्पून डाला आमचूर पाउडर, आधा चम्मच डाल दिया चाट मसाला और दो चम्मच दही डाल दिया। दही मैंने यहाँ खट्टा लिया है, अगर आप फ्रेश दही ले रहे हैं तो नींबू का रस भी डालिएगा। अब इसमें टू टेबल स्पून भुजिया डाल दी, मतलब जो नमकीन सेव होते हैं वो डाले हैं मैंने, और साथ में थोड़ा पानी डालेंगे और ना चटनी को पीसकर तैयार करेंगे। दही डालने से चटनी का कलर बहुत अच्छा आया है और नमकीन डालने से इसे बाइंडिंग मिली है, मतलब गाढ़ी गाढ़ी चटनी बन चुकी है। तो टेस्टी sandwich चटनी तैयार है, इसे अलग रख देते हैं। अब यहाँ पर मैंने ले लिए उबले हुए आलू और आलू को पहले ही छील लिया था, अब इन्हें मैंने मैश कर लिया है। आलू अच्छे से मैश करने हैं आपको और इसमें ना डाल देंगे आधा चम्मच नमक, साथ में हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। एक हरी मिर्च बारीक कट करके डाल दें। साथ में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डाल दिया है मटर, ये मैंने यहाँ लिया है उबला हुआ मटर। अब इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो डाला है, आधा चम्मच डाल दिया चाट मसाला और इसमें डाल देंगे हम दो चम्मच चटनी जो हमने बना के तैयार की है। तो ये sandwich वाली चटनी हमने डाल दी। अब इसमें हमने डाल दिया एक चम्मच टमाटो सॉस। बहुत अच्छे से इसे हमें मिक्स कर लेना है और चटपटा सा मज़ेदार सा आलू का मसाला तैयार हो चुका है। तो आलू का मसाला तो हमने बना लिया है। अब हमें sandwich बनाने के लिए चाहिए ब्रेड। तो मैंने यहाँ ब्रेड ले ली है और ब्रेड के ऊपर सबसे पहले आपको लगाना है बटर। बटर लगाने के बाद ही हम चटनी लगाएंगे ताकि इससे ब्रेड जो है वो सौगी ना हो। अब ये गाढ़ी गाढ़ी sandwich वाली चटनी मैंने लगा दी है। अक्सर आप लोगों के कमेंट आते हैं कि sandwich वाली चटनी की रेसिपी बताइए, तो आज मैंने ये चटनी की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की है, आप ज़रूर बनाइएगा और कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब जो आलू का मसाला बनाया था वो भी ब्रेड के ऊपर अच्छे से लगा दिया। अब हमने सेकंड ब्रेड ले ली है और इसके ऊपर भी बटर लगा देंगे।
बटर लगाने के बाद इसे बटर वाली साइड से इस तरीके से रखेंगे और फिर से इसके ऊपर हम थोड़ा सा बटर और लगाएंगे। अब यहाँ पर मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ टमाटो सॉस। अगर आपको टमाटो सॉस पसंद ना हो तो आप केवल हरी चटनी का इस्तेमाल करें। अब इसके ऊपर मैं लगा दूँगी यहाँ पर शिमला मिर्च। इसे भी मैंने कट करके पहले ही रख लिया था। शिमला मिर्च लगाने के बाद अब यहाँ मैंने ये टमाटर के स्लाइस इसके ऊपर लगा दिए हैं। थोड़े से खीरा के स्लाइस भी हम लगा देंगे और हम ना अब इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा स्वीट कॉर्न। अगर स्वीट कॉर्न ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर गाजर को भी स्लाइस में कट करके मैंने इसके ऊपर लगा दिया है। काफ़ी सारी सब्जियाँ हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो sandwich टेस्टी तो है ही, साथ ही हेल्दी भी है। अब इसमें थोड़ा नमक, काली मिर्च पाउडर और चाट मसाला डाल दिया। ऊपर से मैंने इसके ऊपर चीज़ ग्रेट किया है। चीज़ डालने से ये sandwich और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। चीज़ डालने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दें और थोड़ा सा डाल दें ऑरिगेनो। अब हमने ये थर्ड ब्रेड ले ली और इसके ऊपर हमने लगा दिया यहाँ बटर और अब इसके ऊपर मैंने लगा दी है हरी चटनी। हरी चटनी अच्छे से लगाइएगा। हरी चटनी से ना sandwich में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब चटनी वाली साइड से इसे ऐसे रखकर हाथों से थोड़ा दबा दें। अब बिना टोस्टर के हम इसे बना रहे हैं तो गैस पर कोई तवा या पैन रख के इसके अंदर थोड़ा बटर लगाएं और जो sandwich असेंबल किया है उसे इसके अंदर रख दीजिए। आपको एक प्लेट लेनी है जो कि sandwich के ऊपर आ जाए और इसे ढककर इसके ऊपर वज़न रख देना है। लगभग डेढ़ मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे सिकने देंगे। अब डेढ़ मिनट बाद ये जो वज़न हमने रखा था वो हटा दें और प्लेट भी हटाएं। इसके ऊपर थोड़ा सा बटर आप और लगा दीजिए। वैसे तो sandwich आप घी में भी बना सकते हैं, लेकिन बटर में ये एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब आप क्या करेंगे, इसे पलट देंगे। ये देखिए कितना अच्छा क्रिस्प और कितना अच्छा कलर। अब इसे ढक देंगे फिर से और लगभग एक डेढ़ मिनट के लिए फिर से लो फ्लेम पर सिकने देंगे। वही प्रोसेस करना है, प्लेट रखनी है और वेट रखना है। अब लगभग डेढ़ मिनट बाद मैं आपको ये sandwich पलट कर दिखाती हूँ कि दूसरी तरफ से कैसा सिका है। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार। तो बिना टोस्टर के भी आप इस तरह बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी कुरकुरे से sandwich बना सकते हैं। अब इसे कट कीजिए।
जब भी आप ये वाले sandwich बनाएं ना तो ज़्यादा मात्रा में बनाइएगा, क्योंकि सब ना इन्हें एक्स्ट्रा ही खाते हैं, ये सबको पसंद आते हैं। मैंने खुद ने पूरे चार sandwich ये खाए, इन्हें खाकर मज़ा ही आ गया। तो आप भी ये sandwich recipe ज़रूर ट्राई करें, बच्चों के टिफ़िन में भी आप उन्हें ये sandwich दे सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें।